आप सब लोगों का अभिवादन आदनी मुनवराना साब डोक्टर कुमार विश्वास और तबाम शायर लोग बहुत अच्छा आप सुन रहे हैं रेडी साब ने क्या बढ़िया सुनाया जितना अच्छा कंटेंट था उतना अच्छा स्वर्वी था मैं गाता नहीं हूँ और आपको मेरा एहसान मानना चाहिए कि मुझे गाना नहीं आता उसके बावजुद गा नहीं रहा हूँ ऐसे दोर में जब कोई किसी की नहीं सुन रहा आप हम लोगों की सुन रहे हैं वे बहुत अच्छा दिया सच बताओं कभी और शायर बड़े संकट में कोई सुनता नहीं मैं तो पिछले दिनों नियोर्क जा रहा था हालांकि ये जूट है लेकिन मैंने मोदी जी से सीखाया कि आदमी जूट भी बोले तो विजन बड़ा होना चाहिए जिन्दा बाद इन्होंने थंपत भाई इन्होंने भी मोदी जी से सीखाया कि माल किसी कभियों किसी को भी टिका जेना चाहिए फ्लाइट में बरबर वाली सीट पर एक सज्जन बैठे थे उन्होंने टाइम पास के लिए पूछ लिया जी क्या करते हो मैंने का जी कभी हूँ और मैंने पलट के पूछा आप बोले जी बैराओं मैं तो कभी शायरों को सुनकर के आपको लगी गया होगा कि अच्छे दिन चल रहे हैं जी ओ वाले फिरी सिम बेच करके भी कमा रहे हूं और बी एसनल अपना खर्चा रोंग नमबर से निकाल रहा है अच्छा है वाँ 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 इससे ज्यादा अच्छे दिन के आएंगे मैं तो घर की देरी पे बैठा था तो एक सज्जन रोते पीड़ते आये रात को शायद स्वच्छ भारत अभ्यान के तहते एक चोर उनका घर साप कर गया था माथा पीड़ते जलाती वे बोले संपसरल जी क्या यही थे वो अच्छे दिन मैंने का कहने वालों ने यह थोड़ी कही थी कि अच्छे दिन सिरफ साउकारों के आएंगे सरकार का एक लक्ष सबका साथ सबका विकास भी तो है लेकिन हम भागे साली हैं कि 68 साल में पहली बार हमें एक बहुराष्ट्य प्रधानमंत्री मिले आधी दुनिया का चक्कर काटके आगे अभी तक तो कोई इन्वेस्ट राया नहीं है इससे आचा तो ढ़ाई साल में देश के व्यापारियों पर भरिश्वा करता तो देश की तकदीर बदल जाते आधी दुनिया का चक्कर काटके आगे अभी कोई इन्वेस्ट राया नहीं बड़ा और वो बारे सरच जोशी जी ने बड़ी अच्छी बात कही हमें वह व्यक्ति उधार दे जिसका पुनर जनम में विश्वास हो मैंने तो खुद एक मोबाईल फोन फाइनेंस करा रखा है ताकि फाइनेंस करने वाली कमपणियों के फोन आ सके फोन करने वाली अक्सल लड़की होती है वह बोलती है सर हमारी कमपणी से लोन ले लो कम इंट्रेस्ट आ रहा है मैं तो कहता हूँ बाई तु तो बोलती रहे बहुत इंट्रेस्ट आ रहा है जैसा होना चाहिए वैसा नय होकर के जो नहीं होना चाहिए वह होता है तो व्यंगे पैदा होता है अभी बताया जैसे अजार और पानसो के नोट चलन से भार हुए हैं गेर कानोनी घोशित नहीं हुए हैं ऐसे समझे जैसे दो बुजुरुग नोटों को मारक दर्सक मंडल में डाल दिया है अच्छी बात है चोरी रुखनी चाहिए लेगिन मेरा मानना है डाका भी रुखना चाहिए क्या बात है एक लाइन में शिरी सिरी रवी संकर यमना के उद्दार में लगे थे और विजे मालया गंगान आ गया बाई ने 17 बैंकों की आलत उन नातिवी गोपियों जैसी कर दी जिनके कपड़े उठा के करशन जी पेड़ पे चड़ गे थे राजनितिक दलों को मिलने वाला जो चंदा है वो आईटी आई के दाएरे में लाओ तब पता लगेगा कि सीना कितने इंच का है विशंगतियों शिव्यंग निकलता है स्वच्छ भारत के स्वच्छ भारत अभियान के ब्राइन डेमेश्टर ऐसे ऐसे लोग भी हैं जिनकी खुद की बेड़ सीट नो कर जाड़ते और वो लोगो देखा आपने स्वच्छ भारत अभियान का गांधी जी का चस्मा जिसके एक सीशे पर स्वच्छ लिखा है दूसरे पर भारत यानि जिदर स्वच्छ दिखता है उदर दो भारत नहीं है जिन्दावार भारत दिखता है वो स्वच्छ नहीं है हद तो तब हो गई जब डीडी किसान चैनल लोंच किया सरकार ने और उसके तो ब्रैंड डेमेश्टर बनाएगे अमिताव बच्चन तो किसी ने सवाल कर लिया कि अमिताव बच्चन का खेती किसानी से क्या लेना देना मैंने का भहिया सरकार का मानना है कि फसल में दाने बले इनने लगें पोदे तो लंबे हों वो पिछले साल जापान के प्रधान मंत्री शिंजो आबे आये थे हिंदुस्तान तो मोदी जी ने शिंजो आबे के साथ बुलेट ट्रेन पर समझोता किया और अगले दिन शिंजो आबे को बनारस ले जाकर के तीन घंटे तक गंगा आरती दिखाई तीन घंटे तक गंगा आरती देखने के बाद शिंजो आबे ने कहा मोदी जी जब आप लोगों के पास इतनी फुरसत है तो काये को बुलेट ट्रेन चला रहे है